नमस्कार, Dilli Tak में स्वागत है आपका। मैं हूँ Praveen Mishra, astrologer, life coach and motivational speaker. आज हम आपको बताएँगे कि पाँच दिन में कैसे आप अपनी किस्मत को बदल सकते हैं। तो यदि आपके जीवन में परेशानियाँ हैं, आपके ऊपर लोन बहुत ज़्यादा है, धन की कमी से आप जूझ रहे हैं, तो आप कैसे पाँच दिन के अंदर अपनी लाइफ को बदल सकते हैं, आज इसी टॉपिक पर चर्चा करेंगे। जी हाँ, यदि आप चाहें तो पाँच दिन में अपनी किस्मत बदल सकते हैं। उसके लिए क्या करना होगा, आपको क्या रोड मैप बनाना होगा, आइए उस पर चर्चा करते हैं। तो सबसे पहली बात तो ये है कि ज़िंदगी में कुछ भी पाने के लिए, अपने सपनों को साकार करने के लिए पॉजिटिव एटीट्यूड का होना बहुत ज़रूरी है, यानी सकारात्मक सोच का होना बहुत ज़रूरी है। तो यकीन मानिए, यदि आपकी सोच सकारात्मक होगी, यदि आप पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ अपने काम करेंगे, तो निश्चित रूप से आपके जीवन की परेशानियाँ कम होती चली जाएँगी, सफलता के रास्ते बनते चले जाएँगे। तो यदि आप पाँच दिन में सफलता पाना चाहते हैं, अपने सपने पूरा करना चाहते हैं या कोई टारगेट अचीव करना चाहते हैं, तो सबसे पहले जो है अपने एटीट्यूड को पॉजिटिव कर लीजिए। दोस्तों, ये जो हम आपको टेक्निक या उपाय बताने वाले हैं, इसको जिन लोगों ने अपनाया है, मैंने भी अपनाया है, तो उसके लिए हमें पहले पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ काम करना होगा, अपने स्वभाव को सकारात्मक बनाना होगा। जिन लोगों ने अपने एटीट्यूड को पॉजिटिव नहीं किया, सकारात्मक सोच के साथ आगे नहीं बढ़े, उनको फ़ायदा नहीं हुआ, पाँच दिन में वो अपने सपने साकार करने में कामयाब नहीं हुए। जिनके मन में बहुत सारे डाउट्स थे कि ऐसे कैसे होगा, ऐसे कैसे होगा, ये क्या होगा, कैसे होगा, इसी में उलझे रहे और फिर वो काम करते रहे और डाउट में ही उनका सारा समय निकल गया और पाँच दिन में वो अपना टारगेट अचीव नहीं कर पाए। पाँच दिन में वो जो चाहते थे वो उन्हें नहीं मिला। तो यदि आप ज़िंदगी में कोई चीज़ पाना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि एक टारगेट आप पाँच दिन में पूरा कर लें, तो उसके लिए पहली शर्त जो है, पहली नीड, पहली ज़रूरत यह है कि अपने एटीट्यूड को पॉजिटिव रखिए। मैं आपको ये नहीं कह रहा हूँ कि आप पाँच दिन में कोई बहुत बड़ी जो है आपकी इच्छा है वो पूरी हो जाएगी। आप अपनी डिज़ायर को, अपने सपनों को जो है कैसे अचीव कर सकते हैं उसका रास्ता बताएँगे और अपने टारगेट को एक टारगेट बना लीजिए कि जैसे मान लीजिए कि आप 2019 में 10 लाख रुपए कमाना चाहते हैं या 50 लाख रुपए कमाना चाहते हैं या एक करोड़ रुपए कमाना चाहते हैं, तो पाँच दिन में एक करोड़ कमाने का टारगेट मत बनाइए। अपने टारगेट को मान लीजिए कि आप 2019 में एक करोड़ रुपए कमाना चाहते हैं या 50 लाख कमाना चाहते हैं या 20 लाख कमाना चाहते हैं, तो अपने टारगेट को जो है थोड़ा सा पार्ट्स में डिवाइड कर लीजिए।
तो दूसरा क्या है कि आपके जो सपने हैं, जिन सपनों को आप पूरा करना चाहते हैं, उनको कुछ पार्ट्स में डिवाइड कर लीजिए, स्टेप्स बना लीजिए कि पहले स्टेप में मुझे ये करना है, दूसरे स्टेप में क्या ये करना है, तीसरे स्टेप में ये करना है, चौथे स्टेप में ये करना है और पाँचवें स्टेप में मुझे अपना पूरा सपना साकार कर लेना है। तो पहली चीज़ सकारात्मक सोच, पॉजिटिव सोच। देखिए, जब आप पॉजिटिव सोच के साथ आगे बढ़ेंगे तो यूनिवर्स, ये जो नेचर है, ये आपके साथ होगा और ये आपको आपके टारगेट पूरे करने में, आपके सपने साकार करने में हेल्प करेगा। लेकिन यदि आपका नेगेटिव अप्रोच होगा तो यही यूनिवर्स के साथ आपका तालमेल नहीं बैठेगा और नेगेटिविटी जब आपके बॉडी से जनरेट होगी, मन से जनरेट होगी, तो यूनिवर्स जो है उसको पॉजिटिविटी में कैसे कन्वर्ट करेगा। तो आप पॉजिटिव रहेंगे तो नेचर में पॉजिटिव वाइब्रेशन जाएगा, नेचर से पॉजिटिव वाइब्रेशन आपके अंदर आएगा और आप अपने टारगेट की ओर बढ़ते चले जाएंगे, जो हर्डल्स आएंगे उनको आप जीतते चले जाएंगे। तो पहली चीज़ तो ये है कि पॉजिटिविटी बढ़ाइए। दूसरा जो है, जो आपका लक्ष्य है, टारगेट है, उसको पार्ट्स में डिवाइड कर लीजिए। तो पहला जो आपका पार्ट है, जो आपके लक्ष्य का पहला पार्ट है, उसको फाइव डेज़ के अंदर आप कैसे अचीव करें, इस पर हम चर्चा कर रहे हैं। आपको बता रहे हैं कि पाँच दिन में आप एक टारगेट पूरा कर सकते हैं। उसके लिए अपना मनोबल ऊंचा रखें, पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ मनोबल ऊंचा रख करके आपको काम करना होगा। देखिए, मैं आपको एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात बताता हूँ। हम जो सोचते हैं वो हम कर सकते हैं। इस बात को दुनिया मानती है, साइंस मानता है। और ये जो हमारा दिमाग है, जिसको आप हिंदी में मन भी कह सकते हैं, दिमाग कह सकते हैं, चेतन मन और अवचेतन मन, आपने सुना होगा दो मन होते हैं। चेतन मन वो है जो आप सामने है, जो कुछ आप एक्टिविटी सामने कर रहे हैं वो चेतन मन है, कॉन्शियस माइंड है। और अवचेतन मन ये होता है जो मन हमारे मन के पीछे, जिसको आप अंतरात्मा की आवाज़ कह, कहते हैं। तो चेतन मन जो आप सोच रहे हैं, जो कर रहे हैं, और अंतरात्मा की आवाज़ जिसको आप कहते हैं अवचेतन मन होता है। मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि जो हमारा चेतन मन है, आप कहते हैं ना कि जो आपने अभी सोचा, आपने सोचा कि अमेरिका, तो आपका दिमाग अमेरिका पहुंच गया। तो हमारा जो चेतन मन है जो कि इतना फास्ट चलता है, मन को माना गया है कि सबसे तेज़ गति से चलता है, तो अवचेतन मन उससे भी ज़्यादा तेज़ गति से चलता है। और ऐसा माना जाता है, विज्ञान इस बात को मानता है कि चेतन मन की कंपैरिजन में अवचेतन मन तीस हज़ार गुना ज़्यादा सोचता है।
यानी जो बात आपने सोची है चेतन मन से, उसी बात को जब आप सोच करके छोड़ देंगे, वो आपके अवचेतन मन में चला जाएगा, तो वो वहीं घूमता रहेगा और उसको तीस हजार गुना ज़्यादा सोचने की क्षमता आपके अवचेतन मन में है। तो कोई थॉट यदि आप सोचेंगे और फिर वो आपके अवचेतन मन में चला जाएगा, तो वो तीस हजार गुना ज़्यादा जब आपका अवचेतन मन उसको सोचेगा तो वो वाइब्रेशन यूनिवर्स में जाएंगे और आपका जो लक्ष्य है उसको अपनी तरफ आकर्षित करेंगे, अपनी तरफ खींचेंगे। इसी को आजकल कहते हैं लॉ ऑफ अट्रैक्शन। तो आपके लक्ष्य को नेचर से, यूनिवर्स से आपकी तरफ खींचने का काम करेगा आपका अवचेतन मन। तो मन में पहले आपको सोचना है कि मुझे ये टारगेट पूरा करना है फाइव डेज़ के अंदर। मान लीजिए कि आपका टारगेट है कि मुझे पाँच दिन के अंदर दो लाख रुपए कमाने हैं, एक छोटा सा टारगेट ले लेते हैं। तो आपने ये सोचा कि मुझे पाँच दिनों के अंदर दो लाख रुपए कमाने हैं। तो सबसे पहले तो आपने चेतन मन से सोचा और आपको बार-बार ये सोचते रहना है कि मुझे हाँ कमाने हैं पाँच दिन के अंदर। लेकिन इसको वर्ड में कैसे आप एक्सप्रेस करेंगे? आप ये मत कहिए कि मुझे कमाने हैं, आपको कहना क्या है कि मैं पाँच दिनों के अंदर दो लाख रुपए कमा रहा हूँ। मतलब हमेशा प्रेजेंट में सोचना है। तो वर्ड जो सेंटेंस फॉर्मेशन है उस पर हमेशा ध्यान देना है। देखो, जिन लोगों ने लक्ष्य हासिल किया है उनकी एक्यूरेसी सेंटेंस फॉर्मेशन में सबसे ज़्यादा रही है। तो आप ये सोचें कि मैं पाँच दिन के अंदर जो है पाँच लाख रुपए या दो लाख रुपए या पाँच लाख रुपए जो भी आप कमाना चाहते हो वो कमा रहा हूँ। तो आप अपने सबकॉन्शियस माइंड में ये वर्ड डालें कि मैं पाँच दिन के अंदर दो लाख रुपए कमा रहा हूँ। ये नहीं कहें कि मैं कमाऊँगा या हो सकता है मैं कमाऊँगा। तो प्रेजेंट, प्रेजेंट टेंस में अपने सेंटेंस को फॉर्म करना है। जैसे अगर आपने लक्ष्य तय किया कि मैं पाँच दिन के अंदर दो लाख रुपए कमाऊंगा, तो आप एक जो है रजिस्टर बनाइए और उसमें लिखिए कि मैं पाँच दिन के अंदर दो लाख रुपए कमा रहा हूँ। तो इस तरीके से आपने एक सेंटेंस बनाया और इस वो आपका कुछ और भी हो सकता है कि आप मैं पाँच दिन के अंदर ये काम कर लूँगा, पाँच दिन के अंदर मैं, मैं मुझे अच्छी जॉब मिल जाएगी, पाँच दिन के अंदर मेरा जो है कोई और काम है वो सफल हो जाएगा, कोई मीटिंग के बारे में सोच रहा है या किसी प्रोजेक्ट के बारे में सोच रहा है तो वो प्रोजेक्ट मिल जाएगा। तो जो भी आप अचीव करना चाहते हैं फाइव डेज़ के अंदर, तो उसको प्रेजेंट टेंस में लिखना है। और फिर क्या करना है कि प्रतिदिन जो है एक सौ आठ बार वो लाइन आपको अपने उस रजिस्टर में लिखनी है। दोस्तों, पेज में नहीं लिखना है आपको, किसी पेपर में नहीं लिखना है, एक रजिस्टर बना लीजिए, क्योंकि ये कंटिन्यूअस प्रोसेस है। फिर आपको कोई और लक्ष्य होगा, कोई और टारगेट होगा, उसको भी पूरा करना होगा। तो एक रजिस्टर बना लीजिए, उसमें लिखिए। तो जैसे मान लीजिए कि हमने एग्जाम्पल लिया कि पाँच दिन के अंदर मुझे दो लाख रुपए कमाने, तो आप लिखेंगे कि पाँच दिन के अंदर मैं दो लाख रुपए कमा रहा हूँ।
तो इसको 108 बार लिखिए और पाँच दिनों तक आपको लगातार लिखना है। और लिखने का टाइम क्या होना चाहिए, जैसे अगर आप सुबह जल्दी उठ जाते हैं तो आपको कोई डिस्टर्ब ना करे तो सुबह उस टाइम पे बैठ के लिख सकते हैं, या रात को देर तक आप जाग करके काम करते हैं तो रात को जब आपको कोई डिस्टर्ब ना करे उस समय लिखना है। और कोशिश ये करना है कि आपका चेतन मन और अवचेतन मन दोनों जो है आपके साथ हो उस समय, माने कि आपकी पूरी एकाग्रता जो है उस समय उस जो आपने, जो आपका लक्ष्य है, जो आप पाँच दिन के अंदर पाना चाहते हैं, उसको जब आप लिख रहे हो तो पूरा फोकस वहीं हो। उसके लिए क्या करना है आपको कि जैसे एकाग्रता बनाने के लिए आप क्या करें, तो एक सरल सा तरीका है जो सब लोग अपनाते हैं, आप भी अपना सकते हैं। उसके लिए क्या करना है आपको कि एक बार गहरी सांस लें और फिर छोड़ें, गहरी सांस लें फिर छोड़ें। ऐसा जो है आप ग्यारह बार करिए। गहरी सांस लें, छोड़ें, छोड़ें। तो इस और पूरे फोकस के साथ बैठ जाइए, जहां आपको कोई डिस्टर्ब ना करे उस जगह में बैठ करके पहले आप जो है इस तरीके से सांस लें और छोड़ें। फिर धीरे-धीरे अपने आप को रिलैक्स करिए और रिलैक्स करने के बाद जब आपको बिल्कुल आपका माइंड लगे कि कहीं इधर-उधर नहीं जा रहा है, बिल्कुल फोकस है, तब लिखना शुरू करिए। अपना मोबाइल बंद कर दीजिए, फेसबुक ऑफ कर दीजिए, और भी जो सोशल मीडियाज़ के मैसेज आते रहते हैं उन सबको थोड़ी देर के लिए ऑफ कर दीजिए और पूरा फोकस जब तक आप 108 बार लिख ना लें तो उसको जो है आप पूरा जो है उसमें लगे रहिए, तब तक अपने मन को इधर-उधर हिलने ना दें। तो इस तरीके से 108 बार आपको लिखना है। 108 बार लिखेंगे, फिर अगले दिन कोशिश करिए कि जो आपका ये राइटिंग का टाइम है वो सेम रहे। यदि आप सुबह लिख रहे हैं, सुबह मान लीजिए कि आप सात से लेकर साढ़े सात बजे के बीच का टाइम फिक्स करते हैं तो वही उसी टाइम पे अगले दिन भी लिखिए। यदि आप रात का फिक्स करते हैं कि भाई ग्यारह से साढ़े ग्यारह बजे तक मैं ये काम करूँगा, तो टाइम कोशिश करिए कि एक ही रहे, जगह कोशिश करिए कि एक ही रहे, वहीं पर बैठ करके पाँच दिनों तक लिखिए। और पूरे दिन अब जैसे आप लिख करके जाएंगे, मान लीजिए रात में लिख रहे हैं फिर सो जाएंगे, तो सो जाएंगे तो अपने आपके दिमाग में ये चलते रहना चाहिए। या आपने सुबह लिखा है फिर अपने काम पर जा रहे हैं तो आपके दिमाग में ये चलते रहना चाहिए कि मैं जो है पाँच दिनों के अंदर दो लाख रुपए कमा रहा हूँ। जो आपने वर्ड लिखा है उसमें जो आपने सेंटेंस फॉर्म किया है वो आपके दिमाग में, आप यदि कोई काम भी कर रहे हैं तो वो सब जो आपका अवचेतन मन है उसमें चलता रहे। आप देखेंगे कि ये प्रकृति, ये नेचर, ये यूनिवर्स जो है आपकी तरफ आकर्षित होगा और ऐसे रास्ते बनते चले जाएंगे। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आपने लक्ष्य बनाया कि दो लाख रुपए कमा लूँगा तो कहीं से अचानक आके आपको कोई दे जाएगा कि जी लीजिए ये दो लाख रुपए।
आपको ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकती हैं, आपको ऐसे रास्ते मिल सकते हैं जिसके ज़रिए आप दो लाख रुपए कमा सकते हैं। तो अवसर क्रिएट होंगे और आप जब पूरे जो है मन से ये कर रहे होंगे, आपके सामने किसी का फ़ोन कॉल आ जाएगा, जैसे अभी मेरे पास आ रहा है, या किसी का मैसेज आ जाएगा, बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ आपके सामने आ सकती हैं और आप उन अपॉर्चुनिटीज़ को जब जो है कैश करेंगे तो उसी के ज़रिए रास्ता बनेगा और पाँच दिन में आप अपने टारगेट अचीव कर लेंगे। बहुत सारे लोगों ने अचीव किया है, मैंने भी अचीव किया है और आप भी पाँच दिन में अपने सपनों को साकार कर सकते हैं और करेंगे। तो कोशिश करिए, जो है निश्चित रूप से आपको सफलता मिलेगी और देखते रहिए Dilli Tak. अगली बार मिलेंगे तो किसी और विषय पर करेंगे बात। मुझे दीजिए अनुमति। नमस्कार।